शार की ताजा खबरे देखने के लिए इन्गी से न्यूज चैनल को लाइक करे, सब्सक्राइब करे और साथ ही बेल आइकाउन दबाना ना पुले गुरुहा मंत्री अनिल देश्मुक ने वीदेश इश्रमिकों के परिवहन के लिए रेलवे प्रशासंद्वारा मुफ्त व्यवस्ताक करने के मुद्दे पर बात की है महारास्त में परपरांती लेवर याने माइगरेंट लेवर इनकी तादात बहुत बड़ी है मुम्मे में भी इनकी संग्या काफी बड़ी है ये सब लोग अपने अपने राज्य में अपने अपने गाव में जाना चाहते है कल के सभी अग्बारों में ऐसी ख़वर छवी थी कि रेलवे प्रशाशन पचासी प्रतिशन इनके टिकेट में छूट देने वाला है लेकिन अभी तक रेलवे प्रशाशन के और से कोई भी आदेश अभी तक निकले नहीं है सबी को बताए कि इस कामगारों को के 55 दिन से कोई काम नहीं है इनके बाद पैसा नहीं है ऐसी हलत में रेल्वे प्रशाशन ने इनके तरफ से उनके राज्य में जाने के लिए टिकेट के पैसे नहीं लेना चाहिए इसके बारे में उन्होंने विचार करना चाहिए उसके लिए मैं राज्य शाशन के और से रेल्वे प्रशाशन को बुजारिश करता हूँ कि उन्होंने इनकी टिकिट माफ करके इनको बिना टिकिट अपने अपने राज्य में जाने की इजाज़त देना चाहिए दन्यवाद